विकास जाखड़ ने इस राजस्थान की निरंकुश और तानाशाही सरकार के सामने पाँच मांगे रखी हैं और इन पाँच मांगों पर अमल करने के लिए इन्होंने कहा है। वो पाँच मांगे हैं, रीट परीक्षा को निरस्त कर उसे एक माह में फिर से करवाया जाए, रीट परीक्षा में हुई धांधलियों की सीबीआई से जाँच कराई जाए और तीसरा पॉइंट है माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के चेयरमैन डीपी जारोली को तत्काल हटाया जाए। चौथी मांग है समयबद्ध और आबाद रूप से परीक्षाएँ करवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज की अध्यक्षता में कमेटी का गठन किया जाए। और पांचवी मांग रखी है विधानसभा में नकल माफियाओं पर कड़े कानून लाए जाएँ। जबकि रीट से पहले राजस्थान सरकार ने एक घोषणा की थी कि कोई भी सरकारी कर्मचारी इस पेपर में लिप्त पाया जाता है, यानी कि पेपर आउट में लिप्त पाया जाता है, तो उसको नौकरी से बर्खास्त किया जाएगा और उसको जेल में डाला जाएगा। लेकिन इस राजस्थान सरकार ने क्या किया कि जो भी पेपर आउट मामले में लिप्त था उनको तो ये नहीं पकड़ रही है और बेरोजगार लोग जो इसके काले कारनामों का खुलासा कर रहे हैं उनको ये जेल में डाल रही है। तो ये हर स्तर पर बेरोजगारों के साथ धोखा कर रही है। एक तरफ बसों का किराया माफ़ करके बेरोजगारों को भ्रमित कर रही है और जो पद हैं वो सीधे सीधे ये सरकार बेच रही है। इसमें सीधा सीधा हाथ था डोटासरा का और जारोली का, लेकिन जो भी पेपर आउट करने वाले व्यक्ति पकड़े गए वो तो इनका एक दिखावा था। और कहाँ गए वो लोग, कब उनकी पेशी हुई, कोर्ट में पेश हुए या नहीं हुए, पुलिस के सामने क्या बयान दिए, कोई किसी को कुछ पता नहीं है। इसने सारा का सारा मामला दबा दिया। दबाना, आप लोग इस बात को समझो, सरकार उस मामले को दबा ही नहीं रही है, सरकार पूरी की पूरी उसमें लिप्त है। सरकार के हाथों हुआ है ये पेपर कांड। और सरकार कांग्रेस की तो ये नीति है शुरू से ही कि जहाँ भी सरकार बनेगी कांग्रेस की तो घोटाला तो निश्चित रूप से होगा। जहाँ भी ये सरकार बनती है कांग्रेस की, वहाँ घोटाला नीचे स्तर से लेके ऊपर के स्तर तक घोटाले होते हैं और पैसे में हर पेपर बिकते हैं।
तो बेरोजगारों को ये सोचना चाहिए कि इस सरकार से कोई उम्मीद मत करो, कोई उम्मीद मत करो ये कोई सुधार करेगी क्या, क्योंकि सरकार ही यहाँ पर क्या कर रही है, पेपर आउट करवा रही है। और ये एक महान व्यक्तित्व कहेंगे, महात्मा गांधी से भी ज़्यादा बड़ा बलिदान दिया है इस युवा ने। 36 साल की उम्र में नौकरी छोड़ के ये सामने आए हैं आप लोगों के लिए। और इनकी पत्नी जो है वो सैटेलाइट हॉस्पिटल में नर्सिंग अधिकारी है। उन्होंने भी बेरोजगारों के लिए अपनी नौकरी दाव पे लगाई है, उन्होंने भी अपनी नौकरी छोड़ने का ऐलान किया है। ऐसी शख्सियत कहीं ढूंढने से भी नहीं मिलेगी आज की तारीख में। हम इन को एक नेतृत्व में, इनके नेतृत्व में अगर आंदोलन करें तो निश्चित रूप से इस बेशरम सरकार, तानाशाही सरकार के कुछ समझ में आएगा कि ये लोकतंत्र है। इसने तो ऐसी गदर मचा रखी है कि जैसे कि हिंदुस्तान में सोनिया और राहुल गांधी का ही राज है बस, और इनके राज में जो भी कुछ करो, खेलो, खाओ, यहीं पे, पे जनता को लूटो, बेरोजगारों को लूटो, गदर मचा रखी है। और आप लोगों के ये जो नेता हैं, किसान बेरोज सॉरी बेरोजगारों के जो नेता हैं वो सारे के सारे सरकार के दलाल हैं। आप लोगों के ये बात समझ में क्यों नहीं आती है? ये चीज़ को दूसरी साइड में ले जाने के लिए आपके बीच में खड़ा कर देती है इनको। और आप लोग हैं, सर्दी गर्मी बरसा कुछ नहीं देखते हो, उनके साथ बैठे रहते हो, और ये लोग सरकार से मिले हुए होते हैं, यानी कि मिले हुए नहीं, सीधे के सीधे उनके एजेंट होते हैं ये, और इसीलिए उस चीज़ को भटका देते हैं, ले जाते हैं कहीं पे। तो आज इनकी जो पांच मांगे हैं ये बेरोजगारों के लिए हैं, और सरकार को साफ साफ सीधा सीधा चेतावनी दी गई है कि या तो ये मान लें, नहीं तो ये फिर युवा बेरोजगारों के साथ में कोई आंदोलन खड़ा करेंगे। और हम लोगों को इनके साथ आना चाहिए और तन मन धन से इनकी मदद करनी चाहिए। Thank you.